दिल्ली के मुख्यमंत्री और आम आदमी पार्टी के संयोजक arvind kejriwal ने मंगलवार को मध्य प्रदेश में विधानसभा चुनाव से पहले अपने अभियान का आगाज किया। कार्यकर्ताओं में जोश भरते हुए उन्होंने राज्य की जनता से मुफ्त बिजली, मुफ्त शिक्षा और इलाज जैसे वादों के जरिए एक मौका देने की अपील की। इस दौरान उन्होंने भारतीय जनता पार्टी और पीएम नरेंद्र मोदी पर खूब हमले किए। केजरीवाल ने अपने दो सबसे करीबी नेताओं सत्येंद्र जैन और मनीष सिसोदिया की गिरफ्तारी का जिक्र किया और कहा ऐसा उन्हें रोकने के लिए किया गया है। वहीं केजरीवाल ने गुजरात चुनाव का जिक्र करते हुए कहा कि वे शेर की मांद में घुस गए। केजरीवाल ने आगे कहा कि किसी पार्टी ने नहीं कहा कि हमें वोट दे दो, मैं आपके बच्चों को भविष्य बना दूंगा, आपके परिवार के लिए अस्पताल बना देंगे। उन्होंने देखा कि केजरीवाल की काम की राजनीति के सामने हमारी दाल नहीं गलेगी, तो उन्होंने षड्यंत्र रचना चालू किया मेरे खिलाफ कि केजरीवाल को रोको किसी तरह। पहले दिल्ली में था, फिर पंजाब चला गया, अब गुजरात में है। वह कहते हैं कि शेर की मांद में घुस गए, गुजरात में हमारी एंट्री हो गई। इस बार 14% वोट आए हैं, देखना 2027 में सरकार बन जाएगी। अब ये गुजरात भी चला गया, रोको इसको। इसके लिए उन्होंने षड्यंत्र रचा। आप भी सुनिए कि केजरीवाल ने क्या कुछ कहा है।
आपसे पूछना चाहता हूं, ये बहुत सारे बड़े बुजुर्ग भी बैठे होंगे, पूरा आजादी के 75 साल में कोई एक पार्टी बता दो जिसने आपको आके कहा हो कि मेरे को वोट दे दो, मैं आपके बच्चों के स्कूल बना दूंगा। किसी ने कहा? किसी पार्टी ने, बीजेपी ने, कांग्रेस ने, इस पार्टी ने, उस पार्टी ने कभी कहा हो कि मेरे को वोट दे दो, मैं आपके बच्चों के स्कूल बनवा दूंगा? किसी पार्टी ने नहीं कहा। बनाने ही नहीं आते इनको, नीयत ही नहीं है इनकी। किसी पार्टी ने कहा हो कि हमारे को वोट दे दो, हम आपके, आपके परिवार के लिए अस्पताल बना देंगे, आपके लिए बिजली का इंतजाम, किसी पार्टी ने नहीं कहा। करना ही नहीं आता, नीयत ही नहीं है इनकी। तो इन्होंने देखा कि भाई ये केजरीवाल की काम की राजनीति के सामने तो हमारी दाल नहीं गलेगी, तो उन्होंने षड्यंत्र रचना चालू किया मेरे खिलाफ कि केजरीवाल को रोको किसी भी तरह। पहले दिल्ली में था, फिर पंजाब में चला गया, अब गुजरात में। वो कहते हैं ना, शेर की मांद के अंदर घुस गए, गुजरात के अंदर घुस गए, हमारी एंट्री हो गई गुजरात में। इस बार 14% वोट आए हैं, देख लेना 2027 में सरकार ना बन जाए तो हम लोगों के। अब ये गुजरात में भी चला गया, रोको इसको। तो इन्होंने क्या किया, इन्होंने षड्यंत्र रचा मेरे खिलाफ। इसके, इसको, इसके ऊपर कीचड़ फेंको, केजरीवाल के ऊपर कीचड़ फेंको, बोलो केजरीवाल भ्रष्टाचारी है, केजरीवाल भ्रष्टाचारी है। इन्होंने खूब कीचड़ फेंका मेरे ऊपर, लेकिन जनता ने उसका जवाब दिया। जनता कह रही है यार कोई भ्रष्टाचारी आदमी सरकारी स्कूल बनाता है क्या? भ्रष्टाचारी आदमी तो प्राइवेट वालों से पैसे लेके सरकारी स्कूल बर्बाद करता है।
कोई भ्रष्टाचारी आदमी सरकारी अस्पताल बनाता है क्या? फ्री में इलाज कराता है क्या? भ्रष्टाचारी आदमी तो प्राइवेट अस्पताल वालों से कमीशन लेके सरकारी अस्पतालों को बर्बाद करता है। जनता ने इनका यकीन नहीं किया। फिर इन्होंने मेरे दो सबसे शानदार मंत्री गिरफ्तार कर लिए, मनीष सिसोदिया और सत्येंद्र जैन। सत्येंद्र जैन वो शख्स है जिसने फ्री बिजली देना शुरू किया था दिल्ली के अंदर। उसने सारा, बड़ा इंटेलिजेंट आदमी है वो, बड़ा इंटेलिजेंट आदमी है, सारा मेरे पास हिसाब किताब लेके आया। एक दिन बोला सर जी दिल्ली की बिजली मुफ्त हो सकती है। मैंने कहा कैसे हो सकती है? तो कागज लेके आया, कहता है देखो सर इतने पैसे चाहिए, ऐसे बिजली मुफ्त कर देंगे। उसने दिल्ली के मोहल्ला क्लिनिक बनाए, उसने दिल्ली के सारे अस्पतालों में सारी दवाइयां मुफ्त कर दी। प्रधानमंत्री जी ने उसको जेल में डाल दिया। एक मनीष सिसोदिया है, भाई साहब 75 साल हो गए आजादी के, आज भी हमारे देश का एक गरीब आदमी अपने बच्चों को अच्छी शिक्षा नहीं दे सकता। 18 करोड़ बच्चे पढ़ते हैं सरकारी स्कूलों के अंदर। 18 करोड़ बच्चों का भविष्य अंधकार के अंदर है देश के अंदर। पूरे देश में सरकारी अस्पताल स्कूलों का बुरा हाल है। 75 साल के बाद भगवान ने एक शख्स भेजा, मनीष सिसोदिया। उसने दिल्ली के अंदर सरकारी स्कूलों में कमाल करके दिखा दिया। भाई साहब आप जितने लोग हैं, मैं मजाक नहीं कर रहा, मैं आपको न्योता दे रहा हूं, आप दिल्ली आओ, दिल्ली के किसी सरकारी स्कूल में घुस जाना, आपको यकीन नहीं होगा, शानदार 5 स्टार बिल्डिंग है हमारे सरकारी स्कूलों की। 99.7% नतीजे आए हैं। सरकारी स्कूलों के बच्चे इंजीनियर बन रहे हैं, डॉक्टर बन रहे हैं, रिक्शे वालों के बच्चे डॉक्टर, इंजीनियर, वकील बन रहे हैं। लोग अपने बच्चों को प्राइवेट से निकाल निकाल के, बड़े बड़े प्राइवेट स्कूलों से निकाल निकाल के अब सरकारी स्कूलों में भर्ती करा रहे हैं। और प्रधानमंत्री जी ने मनीष सिसोदिया को जेल भेज दिया।
वहीं केजरीवाल ने आगे कहा कि इसी वजह से उन पर कीचड़ फेंका जा रहा है। कहा जा रहा है कि केजरीवाल भ्रष्टाचारी है। केजरीवाल ने आगे कहा कि उन्होंने खूब कीचड़ फेंका, लेकिन जनता जवाब दे रही है। जनता कह रही है कि क्या कोई भ्रष्टाचारी स्कूल बनवाता है? भ्रष्टाचारी आदमी तो प्राइवेट वालों से पैसा लेकर सरकारी स्कूल बर्बाद करता है। कोई भ्रष्टाचारी आदमी सरकारी अस्पताल बनवाता है क्या? फ्री में इलाज करवाता है? भ्रष्टाचारी आदमी तो प्राइवेट अस्पतालों से पैसा लेकर सरकारी अस्पताल बर्बाद करता है। जनता ने इनका यकीन नहीं किया। फिर इन्होंने मेरे दो सबसे शानदार मंत्री को गिरफ्तार किया। Video desk, Amar Ujala dot com.
Download करें Amar Ujala ऐप और पाएं खबरें लगातार।
अगर आप ये वीडियो YouTube पर देख रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाना ना भूलें। अगर आप Facebook पर ये वीडियो देख रहे हैं तो हमारे पेज को लाइक करें।